हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हो भाई? हम लोग क्लास 9 के लिए ट्रायंगल्स पढ़ रहे हैं। एनसीईआरटी बुक से चैप्टर नंबर 7 चल रहा है और 7.3 एक्सरसाइज का सॉल्यूशन चल रहा है। अभी क्वेश्चन नंबर 3 का सॉल्यूशन इस वीडियो में देखने वाले हैं, ठीक है। तो एक्सरसाइज 7.3 में भाई मेरे 5-6 क्वेश्चन है, ठीक है। तो उन सारे क्वेश्चंस का सॉल्यूशन आप एक जगह पे देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में उन सारे क्वेश्चन के सॉल्यूशन का लिंक दिया हुआ एक तरफ से। तो एक्सरसाइज 7.3 आप पूरा का पूरा डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना। अभी क्वेश्चन नंबर 3 का सॉल्यूशन देखेंगे और साथ में आप फर्स्ट टाइम अगर देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन को प्रेस कर ही लेना, क्योंकि this channel is specially dedicated to class 9, ठीक है, और specially dedicated for the conceptual study, कि जितना अधिक से अधिक कंसेप्ट मैं बता सकता हूँ, जो पॉसिबल है मैं वो सब कुछ बताता हूँ, ठीक है। वो भी क्लास 9 के लिए स्पेशल, अ, जितने हो पाते हैं वो सारा काम मैं करता हूँ यहाँ पे, तो इसलिए सब्सक्राइब कर लेना ताकि आगे जो भी वीडियोज आएंगे आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे, वो आप तक पहुँच जाए। क्वेश्चन नंबर 3 को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन पढ़ो भाई, थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन लग रहा है देखने में। Two sides A B and B C and median A M of one, uh, triangle A B C, देखो are respectively equal to side P Q and Q R and the median P N of triangle P Q R, ठीक है। देखो दो ट्रायंगल की बात कर रहा है वो, एक ट्रायंगल आपका कह रहा है कि A B C, A B C ये पूरा ट्रायंगल, इसका दो साइड, ठीक है, दो साइड ए बी और बी सी, ठीक है। मैं इसको अलग से मार्क कर दूं थोड़ा सा अच्छा रहेगा। देखो एक कह रहा है कि इसका ए बी, ठीक है, और इसका पी क्यू, ये बराबर कह रहा है। फिर क्या कह रहा है, फिर वो कह रहा है कि भाई इसका, इसका बी सी, ए बी सी का बी सी और पी क्यू आर का क्यू आर, ये भी बराबर कह रहा है, ठीक। और मीडियन, मीडियन इसका मीडियन ए एम, ठीक है, और इसका मीडियन पी एन, इसको भी वो कह रहा है कि ये बराबर है। बात समझ आ गई ना? अब तो साफ साफ आपका फिगर एकदम क्लियर है, देख पा रहे हो क्या काम करना है। तो आपको प्रूफ करने के लिए कह रहा है कि so that A B M, A B M ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होगा। हम कॉन्ग्रुएंट आराम से कर लेंगे, ये तो कॉन्ग्रुएंट लग ही रहा है कि side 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 से कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, ठीक है। और दूसरा ए बी सी, पूरे ट्रायंगल ए बी सी और पी क्यू आर की बात कर रहा है, ये भी आराम से कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, ठीक है। आसान क्वेश्चन था, मेरे को देख के लगा तो कुछ बड़ा होगा, लेकिन बहुत ही आसान है। देखो शुरू करें। आप एक बात जानते हो, यहाँ पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे B C equal to Q R दिया हुआ है, कह ही रहा है कि बी सी और क्यू आर बराबर है, तो बी सी क्यू आर बराबर है, ठीक है। ओके, एक बात समझो, यहाँ पे बी सी क्यू आर, यहाँ पे आपका ए एम जो है, ए एम ये मीडियन है, तो मीडियन क्या करता है कि जिस साइड पे फॉल होता है उस साइड को दो बराबर पार्ट में बांट देता है। मतलब जितना यहाँ पे बी एम होगा उतना ही यहाँ पे एम सी होगा। और मैं ये कहूँगा कि भाई ये आप बी एम लो या फिर आप एम सी लो, ये दोनों ही किसका आधा होगा, ये बी सी का आधा होगा, क्योंकि मीडियन आधा ही तो करता है, तो आधा इधर कर दिया, आधा इधर कर दिया, मतलब ये भी बी सी का आधा और ये बी सी का आधा। इन द सेम वे यहाँ पे आप क्या कह सकते हो कि ये जो क्यू एन है और इधर जो एन आर है, क्योंकि हमारा पी एन मीडियन है, तो इधर से क्यू एन और इधर से एन आर, ये दोनों बराबर होगा, और ये किसका आधा होगा, ये क्यू आर का आधा होगा, क्योंकि क्यू आर का मीडियन है पी एन। ये बात समझ में आ गई, ठीक है। तो मैं कह रहा हूं कि B C equal to Q R, ये तो क्वेश्चन ही कह रहा है, ऑलराइट। अब आप कहोगे कि बी सी जब क्यू आर के बराबर है तो बी सी का आधा जो होगा वो भी क्यू आर के आधे के बराबर होगा, एकदम बराबर होगा। जैसे तुम 50 केजी के हो, मैं भी 50 केजी का हूँ, तो तुम्हारा आधा 25 केजी, मेरा आधा 25 केजी, बराबर तो है। तो अगर बी सी क्यू आर बराबर है, इसीलिए बी सी का आधा और क्यू आर का आधा बराबर होगा। इसका मतलब ये हुआ कि बी सी का आधा, देखो बी सी का आधा एम सी भी है और बी एन भी है, तो तुम इस ट्रायंगल में जा रहे हो, इस ट्रायंगल में तुमको बी एम चाहिए, बी एम, तो बी सी का आधा बी एम भी है, तो बी सी के आधे को हम मैं क्या लिखता हूँ, बी एम लिखता हूँ। और क्यू आर का आधा क्यू एन भी है, देख रहे हो क्यू एन, तो उसको मैं क्यू एन लिखता हूँ। अब यहाँ से एक बात क्लियर हो गया, अच्छा ये जो बी एम है और ये जो क्यू एन है ये भी बराबर है, एक ए बी, ए बी और पी क्यू अपने बराबर दे के रखा है, ए एम, ठीक है, ए एम और पी एन आपने बराबर दे के रखा, तो हो गया हमारा काम खत्म यहाँ पे। देखो अब सॉल्यूशन की बात करें, in triangle A B M and triangle, किन दो की बात करें, ए बी एम और P Q N, P Q N, इन दोनों ट्रायंगल में आप जाओगे, आप क्या कहोगे, देखो sir A B, A B और पी क्यू बराबर दिया हुआ है, कह ही रहा है A B equal to P Q, ठीक, okay, A B equal to P Q, B M equal to Q N, अभी हमने देखा यहाँ पर निकाल कर रखा हुआ है मैंने पहले से, B M equal to Q N, और, और ये जो ए एम है और पी, पी एन है बराबर, देख रहे हो ना कि क्या, क्या कर रहा है, A M, median A M और मीडियन पी एन ये भी बराबर है, तो A M equal to P N हो गया। साइड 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 से कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, इसीलिए by side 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 triangle A B M congruent triangle P Q N, low congruent हो गया, पहली बात ये कॉन्ग्रुएंट हो गया। ऑलराइट, अब जो सेकंड क्वेश्चन में क्या कर रहा है कि ए बी सी पूरे ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट करना है, ए बी सी ये पूरे ट्रायंगल और पी क्यू आर ये पूरा ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट करना है। तो भाई इस पूरे <clears throat> इस पूरे ट्रायंगल में क्या दिया क्या है ये तो समझो बात को। सिर्फ एक साइड ए बी और एक पी क्यू बराबर दिया हुआ है, एक बी सी और एक क्यू एन बराबर दिया हुआ है। इसके अलावा ये ए सी तो बराबर है नहीं, कोई एंगल भी बराबर नहीं दिया हुआ है, ठीक है। तो अभी सी पी सी टी से हम एंगल बी को एंगल क्यू के बराबर कर सकते हैं। तुम देख सकते हो, देखो एंगल बी बीच में, एंगल क्यू बीच में, ये कॉन्ग्रू, ये सी पी सी बराबर होगा। तो आप कह सकते हो भाई ये दोनों ट्रायंगल जब कॉन्ग्रुएंट हो गया तो एंगल बी एंगल क्यू के बराबर, इधर वाला ये एंगल इसके बराबर और ये एंगल इसके बराबर। तो इन सब का काम है नहीं, मेरे को काम किसका है, बी का और क्यू का, तो हम कर, कर देते हैं। इसलिए angle B equal to angle Q by C P C T, ये काम आपने कर दिया। अब आप इस ट्रायंगल में चलो, now in triangle A B C and triangle P Q R, इसमें ए बी और पी क्यू बराबर दिया हुआ है, ठीक है, A B equal to P Q. आपने अभी बी और क्यू को बराबर करके रखा हुआ है, देखो बी ये क्यू है भाई, डी नहीं है, Q, angle B equal to angle Q और A C Q R Q R के बराबर है, A C equal to Q R. देखो साइड एंगल साइड, फिर साइड एंगल साइड, तो by S S, by S S triangle A B C congruent triangle P Q R, यही तो आपको प्रूफ करना था, ये प्रूफ हो गया। देखा आपने कितना आसान सा क्वेश्चन था यार, हम्म, आई थिंक सात मिनट में बन गया है कि नहीं। ऐसे ऐसे क्वेश्चन ही है, सात मिनट आठ मिनट में क्वेश्चन बनने वाले हैं। और I think कि जितना कंसेप्ट होना चाहिए था पॉसिबल, वो सारा कंसेप्ट मैंने आपको बता दिया, हर एक चीज़ को ब्रेक करके भाई मीडियन क्या होता है, क्या प्रॉपर्टी है उसका, कैसे आधा करेगा। और ज्योमेट्री मेरे से पूछोगे ना तुम ह-, हज़ार बार पूछो, तुम लाख बार पूछो, मैं कहूँगा कि ज्योमेट्री बहुत आसान है, ठीक है। सिंपली ये है कि कंसेप्ट पूरा पकड़ में आना चाहिए आपका, हर एक बात जानकारी होनी चाहिए। मीडियन क्या होता है, परपेंडिकुलर क्या होता है, बाइसेक्टर क्या होता है, ठीक है, अ, ट्रायंगल्स की क्या प्रॉपर्टी है, ये सब कुछ अगर जानकारी में रहेगा ना तो सारे के सारे क्वेश्चन ऐसे ही बनेंगे। पाँच मिनट से दस मिनट, पाँच मिनट तो बहुत हो गया, मैं समझा के बनाया तो लगा मेरे को सात मिनट, अगर सिर्फ सॉल्व करना होता तो दो से तीन मिनट में सॉल्व कर देता, ठीक है। ये कॉन्फिडेंस आपको अपने आप में बिल्डअप करना है कि मैं किसी क्वेश्चन को एट मोस्ट पाँच मिनट, अधिक से अधिक पाँच मिनट में सॉल्व कर दूं, ठीक है। तो एक्सरसाइज 7.3 के बाकी क्वेश्चन भी आप देख लेना। अ, क्लास नाइन में ट्रायंगल चैप्टर जो है ना, चैप्टर नंबर सेवन, इसका पूरा प्लेलिस्ट ही होगा, उसमें एक्सरसाइज वन से 7.1 से लेकर 7.4 तक हर एक, अ, चैप्टर को मैंने खत्म, एक्सरसाइज खत्म, खत्म किया हुआ है, तो वो जरूर देख लेना आप। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय एंड टेक केयर। पढ़ते रहिए, खुश रहिए, मस्त रहिए। कैसा लगा बताना कमेंट करके।